पहले क्रेड की ऐप में धुआंधार एक्टिंग, फिर एक्टिंग के सरताज अमिताभ बच्चन से बुलवाए हरियाणवी में ऐसे डायलॉग कि वो भी हार मान गए। इतना सब कुछ करने के बाद neeraj chopra अब आए हैं डांस प्लस सीजन 6 में। देखिए सीजन 6 पहले से ही फुल ऑफ कंट्रोवर्सी रहा है। पहले धर्मेश की बात हो गई थी कि भाई उसको क्यों निकाला, फिर वहीं पर किंग्स यूनाइटेड के सुरेश को निकाल दिया गया। मेकर्स को डांस प्लस 6 की टीआरपी डगमगाती नजर आ रही थी, तो भैया बुलाया गया टीआरपी किंग, एक ऐसे आदमी जिसके चक्कर में पूरी दुनिया कुछ भी देख रही है। केबीसी ने सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए, जहां भी इंटरव्यूज दे रहे हैं सारे के सारे वायरल। हम बात कर रहे हैं neeraj chopra की। तो फाइनली neeraj chopra आए हैं डांस प्लस के स्टेज पर और यहां भी उन्होंने 90% वही चीजें की जो नॉर्मली उनसे लोग करवा रहे हैं। देखिए पर्सनली अगर मेरी बात माने तो I am not satisfied कि लोग उनके साथ कैसा बर्ताव कर रहे हैं। सब उनसे गर्लफ्रेंड के बारे में बात कर रहे हैं, सब उनसे बात कर रहे हैं कि भाई आप शादी कब करेंगे, सब उनसे प्रपोजल करवा रहे हैं या फिर कुछ भरी हुई लड़कियां उनसे प्रपोज कर रही हैं। I don't think so यार, एक बंदा जो इंडिया में गोल्ड मेडल जीत के आया है, वो भी जेवलिन जैसे गेम में, उनसे बस यही बातें की जाएं। इनसे बहुत सारी बातें सीखी जा सकती हैं कि भाई आपने कंट्री को रिप्रेजेंट किया है, कैसा वो फील होता है, प्लस आप जिस बैकग्राउंड से आते हैं वहाँ से आने के बाद आप यहाँ तक पहुँचे हैं, जर्नी कैसी रही, कैसे क्या स्ट्रगल रहा, न्यू कमर्स के लिए क्या क्या आपकी राय रहेंगी। लेकिन नहीं, लोग बिजी हैं इनसे प्रपोज करवाने में। वही चीज़ की शक्ति ने इससे पहले बहुत सारे आरजे ने इंटरव्यू लिया होगा, अपने video देखी होगी, जहां मेरा भाई हाथ जोड़कर बोलता है कि मोहतरमा मुझे छोड़ दो प्लीज़, ये मत करो मेरे साथ। लेकिन वही होता है। कमेंट करके बताओ कि यार आपको भी ऐसा लगता है कि ये ना अच्छे से इस आदमी को यूटिलाइज कर ही नहीं पाए हैं, जो लाइफ लेसन ये दे सकता है हमें वो मिल ही नहीं पा रहे, क्योंकि बस ये बिजी हैं, क्योंकि बंदा हैंडसम है तो बस कोई प्रपोज करवा रहा है, कोई कर रहा है, लड़की बाजी सोशाबाजी, बस यही। यार do let me know in comments क्या आपको भी ऐसा लगता है या नहीं। अब बात करते हैं इनके डांस की। देखिए डांस प्लस पे आए तो इस बात की तो गारंटी है कि भाई डांस बहुत कड़क करने वाले हैं। पुरानी वीडियोस में भी देखा होगा, हरियाणवी गानों पर बहुत अच्छे से थिरकते हैं। रिसेंटली इन्होंने एक अपने इंटरव्यू में बताया था कि इनका जो फेवरेट गाना है वो है देसी देसी ना बोल्या कर छोरी रहे, और इसी गाने पर आपको वो थिरकते नजर आएंगे। राघव के साथ बहुत सारी मस्ती करने वाले हैं। और सबसे अच्छी बात यह है कि यार मेरा भाई खुल रहा है, कहीं ना कहीं ना नीरज खुल रहे हैं, अपने आप को अच्छे से रिप्रेजेंट कर पा रहे हैं। अगर यही कुछ इंटरव्यूज इनके 2 साल 3 साल पुराने देखेंगे तो थोड़े चुप से रहते थे, थोड़े काम से रहते थे, लेकिन अभी थोड़ा खुलकर सामने आए हैं, अपने आप को अच्छे से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, अपने स्टेट हरियाणा को बहुत अच्छे से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अगर कोई हरियाणवी है तो do let me know in comment. मेरी कुछ हरियाणवी गलत तो नहीं बोल दी मैंने बीच में। और नीरज ने जो स्टंट केबीसी में किया था, स्टंट भी नहीं कहूँगा, जो उनकी नॉर्मल रूटीन एक्सरसाइज है जहाँ पर वो बिल्कुल बैंड होकर बॉल को थ्रो करते हैं, वो यहाँ पर की है राघव के साथ। तो मेरा तो कहना है कि भाई पर्सनली मस्ट वॉच शो होने वाला है। अगर एक डेढ़ घंटे अच्छे से एंटरटेन होना चाहते हो तो यार देख लेना, अच्छा एपिसोड होने वाला है। राघव है वहाँ पर, नीरज होने वाले हैं, डांस चैंपियंस we unbeatables होने वाले हैं और बहुत कुछ मजा। I hope video आपको पसंद आई होगी, अपडेट्स ने कुछ तो फायदा पहुंचाया होगा आपको। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को कीजिएगा सब्सक्राइब अगर चैनल पर आप नए हैं। बाकी मैं मिलता हूं आपसे बहुत जल्द किसी और सितारे की दुनिया में ले जाने के लिए, तब तक आप सभी को अलविदा।